हेलो दोस्तों, आज फिर से आपका स्वागत करते हैं हमारे चैनल जिसका नाम है सक्सेस डॉट कॉम। उम्मीद करते हैं आप अपनी तैयारी को अच्छा से ले जा रहे होंगे, क्योंकि अगले महीना में आपका एग्ज़ाम शुरू होगा, बीपीएससी फिर दरोगा, ये सब लगातार एग्ज़ाम्स आपका आने वाले हैं। तो तैयारी को बहुत अच्छा से ले जाओ यार, क्योंकि अभी जो आप पढ़ लोगे तो फिर आपको बाद में कम पढ़ना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग अपना टॉपिक को फिर से आगे बढ़ाते हैं। हम लोग ने कल छोड़ा था अठारह सौ अंठावन का भारत शासन अधिनियम, ठीक है। तो उसमें कुछ बातें थी, आप एक याद कर लेना, क्योंकि <clears throat> अठारह सौ जो अंठावन का भारत शासन अधिनियम था, ये इसमें कभी-कभी क्या हुआ कि <clears throat> कभी-कभी पूछ दिए जाते हैं कि इस शासन अधिनियम के समय वहाँ का सम्राट, ब्रिटेन का सम्राट या, या वहाँ का राजा कौन था, तो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। तो आपको पता है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, जो पहली प्रथम स्वतंत्रता संग्राम थी भारत में। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री जो थे, उनके जगह पर याद रख लेना पामर्स्टन थे ब्रिटेन के प्रधानमंत्री। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो याद रख लेना उस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पामर्स्टन थे, ठीक है। और याद रख लेना, आज जब ये अठारह सौ सत्तावन की क्रांति संपन्न हुई उस समय पामर्स्टन थे वहाँ के प्रधानमंत्री। और उसके बाद जब ये भारत शासन अधिनियम आया अठारह सौ अंठावन में, तो इस समय, इस समय जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे वे डर्बी थे। याद रख लेना डर्बी। चूँकि हर एक अधिनियम के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री याद करना जरूरी नहीं है, जो खासकर जो लैंडमार्क रहे, जो जिसका कुछ खास अपना इतिहास में रोल है, उसके प्रधानमंत्री को आपको याद करना। जिससे सत्रह सौ तिहत्तर में हम लोग पढ़े थे लॉर्ड नॉर्थ थे, तो उसी तरीके से आपको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद पामर्स्टन वहाँ हट गए प्रधानमंत्री, डर्बी आए। और याद रख लेना तो अठारह सौ सत्तावन के अठारह सौ अंठावन के भारत शासन अधिनियम के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो डर्बी थे। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? डर्बी थे। इसको याद रखिएगा, ठीक है। अब चलिए मुख्य बातों को हम आते हैं अठारह सौ इकसठ के भारत शासन अधिनियम पे। तो आपको बताए थे कि गवर्नर जनरल का जो परिषद था उसमें चार सदस्य थे, यानी कि गवर्नर जनरल एक जीजी मतलब हो गया गवर्नर जनरल और उसके परिषद। तो हमको बताया थे कि परिषद में पहले चार सदस्य थे और ये जो है अठारह सौ इकसठ के जो भारत शासन अधिनियम है इसके तहत गवर्नर जनरल के परिषद की संख्या को बढ़ाकर कितना कर दिया गया, पाँच। तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। इम्पोर्टेंट ही रखो, वीवीआई में नहीं रखो, लेकिन इम्पोर्टेंट है।
तो गवर्नर जनरल के परिषद में सदस्यों की संख्या कितनी कर दी गई? पाँच। ये सरकारी सदस्य रहे। और आपको बताए थे जो अतिरिक्त सदस्य जो रहे, इसमें अतिरिक्त सदस्य जो रहे, अतिरिक्त सदस्यों की संख्या को याद कर लीजिएगा, अतिरिक्त सदस्यों की संख्या को बारह कर दिया गया। कितना कर दिया गया? बारह कर दिया गया। और ये भी इसमें प्रावधान किया गया कि इसमें से जो आधे सदस्य होंगे, आधे सदस्य जो होंगे, याद रखिएगा, आधे सदस्य भारतीय होंगे, आधे सदस्य जो होंगे वो भारतीय होंगे। यानी कि इसमें क्या कहा गया कि जो गवर्नर जनरल का जो परिषद है, पहले चार सदस्य हुआ करते थे, अब कितने हो जाएंगे? पाँच। और अतिरिक्त सदस्यों की संख्या को इसमें बढ़ाकर कितना कर दिया गया? बारह। यानी कि जो गैर सरकारी सदस्य होते थे, तो याद रख लेना ये जो है इनकी अतिरिक्त सदस्यों की संख्या बारह हो गई और आधे क्या होंगे? भारतीय सदस्य होंगे। तो इसमें जो आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है सर, ये पहला अधिनियम था, याद रखिएगा, ये पहला अधिनियम था, ये पहला अधि-, अधिनियम था जिसमें, जिसमें अंग्रेजों ने, अंग्रेजों ने प्रशासन में, प्रशासन में भारतीयों के, भारतीयों से सहयोग लिया, भारतीयों से सहयोग लिया। तो याद रख लेना, पूछेगा कि किस अधिनियम में पहली बार अंग्रेजों ने प्रशासन में भारतीयों से सहयोग लिया, तो कौन सा अधिनियम होगा? तो 1861 का भारत शासन अधिनियम। तो याद रख लेना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट को बातें हैं, ये वीवीआई में इसको आप रख सकते हो। दूसरा बात आप क्या याद रख लेना है कि ये जो 12 सदस्य जो अतिरिक्त थे, तो याद रख लेना इसमें से आधे सदस्य भारतीय होंगे, लेकिन आधे नहीं रखे गए, यानी रखना चाहिए था 6, लेकिन उन्होंने 3 भारतीयों को इसमें शामिल किया और तीनों का नाम आप याद रखना। पटियाला के महाराजा को शामिल किया गया इसमें, ये, ये भी वीवीआई है, याद रखना, बहुत परीक्षा में पूछता है। पटियाला के महाराजा, पटियाला का महाराजा, पटियाला का महाराजा, ठीक है। दूसरा जो हो जाएंगे बनारस के महाराजा, बनारस के महाराजा, और जो तीसरा हो जाएंगे सर दिनकर राव। ये स्पेशली नाम ये तीन याद रखिएगा, ये पूछ देगा कि 1861 के भारत शासन अधिनियम में मतलब गवर्नर जनरल के परिषद में किनको शामिल किया गया, तो याद रखिएगा ये तीन नाम आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पटियाला के महाराजा, बनारस के महाराजा और सर दिनकर राव। कौन? सर दिनकर राव।
तो इस तरीके से आपको इसमें इतना बातों को याद करते हुए चलना है कि ये पहला, अगर पूछे कौन से अधिनियम में पहली बार भारतीयों के प्रशासन में सहयोग लिया गया तो 1861, और गवर्नर जनरल का परिषद को संख्या 5 कर दिया गया किसमें, 1861 के भारत शासन अधिनियम में। तो इस तरीके से आप चीज़ों को समझते हुए चलिएगा तो आपका एक एक अधिनियम के बातें आपके दिमाग में रहेगा। चलो आगे की ओर हम लोग चलते हैं। आपको बताए थे सर कि 1833 के चार्टर एक्ट में बंगाल के गवर्नर जनरल को हटाकर, उस पद को हटाकर उस पद का नाम कर दिया गया भारत का गवर्नर जनरल, और विलियम बैंटिंग साहब भारत के प्रथम गवर्नर जनरल बने थे। तो उसमें केंद्रीकरण की शुरुआत हुई थी, यानी सत्ता जो है किसी मतलब एक प्रॉपर गवर्नर जनरल जो भारत का था उसको हाथ में शक्ति को दे दिया गया, केंद्रीकरण कर दिया गया। लेकिन 1861 के भारत शासन अधिनियम में केंद्रीकरण को फिर से विकेंद्रीकरण कर दिया गया, यानी शक्तियों, शक्तियां सिर्फ गवर्नर जनरल के पास न होकर प्रांतों में बांट दिया गया। आपको बताए थे कि जो 1833 का जो चार्टर एक्ट, मतलब जो ये सब लोग पढ़े थे, तो बताए थे आपको कि, कि जो प्रांतों के गवर्नर थे, जैसे बंगाल के थी, पंजाब के, पंजाब बोल रहे हैं, प्रांतों के, यहाँ पर आप, आपको बताए थे कि ये जो था बम्बई और ये था मद्रास, इन दोनों गवर्नर जनरल को विधि बनाने के शक्ति को छीन लिया गया था और सारा शक्ति किसके पास दे दिया गया था, सारा शक्ति बंगाल के गवर्नर जनरल के पास दे दिया गया था। लेकिन यहाँ पर क्या किया गया, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें कहा गया कि प्रांतों को, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बात यह भी है, प्रांतों को, प्रांतों के, प्रांतों के, प्रांतों के गवर्नर जनरल को, गवर्नर, गवर्नर को, प्रांतों के गवर्नर को फिर से, फिर से विधि बनाने की शक्ति दे गई, फिर से विधि बनाने की शक्ति दे दी गई, फिर से विधि बनाने की शक्ति दे दी गई। तो यहां पर आप क्या याद करोगे कि पूछेगा कि प्रांतों के गवर्नर को फिर से विधि बनाने की शक्ति कौन से एक्ट में दी गई, तो 1861 के भारत शासन अधिनियम में दी गई। यह भी बात आप याद रखिएगा। यानी कि सत्ता को, यानी कि शक्ति का फिर से क्या कर दिया गया, विकेंद्रीकरण कर दिया गया, डिसेंट्रलाइजेशन कर दिया गया, ठीक है। तो याद रख लेना 1861 के अधिनियम में जो जो बातें हैं आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं, आप उसको याद करने का प्रयास कीजिएगा या समझने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। आगे जो है इसका जो इम्पोर्टेंट है, हम लोग ने ये पढ़ा सर कि अठारह के चार्टर एक्ट में केंद्रीय विधान परिषद बना। जैसे आप केंद्र में संसद देखते हो ना, एक तरीका से उसी को आप समझ लो उस समय।
इसके बाद क्या हुआ, 1861 के भारत शासन अधिनियम में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात इसमें एक ये भी है, इसको भी वीवीआई में रखना कि प्रांतों में, प्रांत उस समय राज्य को प्रांत कहा जाता था। राज्य का कॉन्सेप्ट आया 1956 में, ठीक है, जब 14 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए सातवां संविधान संशोधन के तहत। पहले, पहले राज्यों को क ख ग घ में बांटा गया था, यानी कि उसी प्रांतों में वो क ख ग श्रेणी में प्रांतों को बांटा गया था कि क में इतने प्रांत, ख में इतने प्रांत। और लेकिन सातवां संविधान संशोधन जो हुआ 1956 में, तो ये जो क ख ग घ राज्यों की श्रेणी थी उसको समाप्त करके 14 राज्य और 7 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए थे। चलो उसको भी हम लोग पढ़ेंगे राज्यों के पुनर्गठन में। तो याद कर लेना, प्रांतों में, प्रांतों में विधान परिषद बने। याद रख लेना, प्रांतों में विधान परिषद यानी कि केंद्रीय विधान परिषद बने अठारह में और 1861 के भारत शासन अधिनियम में प्रांतों में विधान परिषद बना। और जो पहला जो विधान परिषद बना अठारह में बना। अठारह में कहाँ बना तो याद रख लेना बंगाल में, ठीक है। अठारह में, अठारह में बना उत्तर पश्चिम क्षेत्र। ये उत्तर पश्चिम क्षेत्र क्या है भाई साहब? ये उत्तर पश्चिम क्षेत्र, तो अगर आप थोड़ा मोड़ा अगर हम लोग जानते हैं तो ये जो एरिया है इधर में, इधर में हमारा जो एरिया है वो है पाकिस्तान। तो ये जो पाकिस्तान वाला एरिया है, इधर अफगानिस्तान वाला एरिया है, ये उत्तर पश्चिम, जैसे आप रीजनिंग बनाते हैं नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, तो उत्तर पश्चिम ये वाला क्षेत्र हुआ, तो ये जिसमें पाकिस्तान और अफगानिस्तान रहते हैं। तो उत्तर पश्चिम क्षेत्र में उस समय भारत तो अखंड था, न पाकिस्तान उकिस्तान कुछ नहीं था, हमारे हमारे में ही शामिल था वो। तो याद रख लेना तीन में और अठारह में, अठारह में याद रख लेना अठारह में पंजाब में विधान, प्रांत में विधान परिषद बना। प्रांत में विधान परिषद कहने का मतलब है कि जैसे आज राज्यों में विधानमंडल है ना, उसी तरीके से प्रांतों में विधान परिषद बना। तो कौन सा एक्ट में बना? तो 1861 के एक्ट में बना। तो ये चीज़ आप बिल्कुल याद रखिएगा कि प्रांतों में जो विधान परिषद बना वो कौन से एक्ट में बना, तो 1861 का भारत शासन अधिनियम। और पहली बार प्रांतों में विधान परिषद कहाँ बना? बंगाल। उसके बाद उत्तर पश्चिम क्षेत्र, उसके बाद अठारह में पंजाब में। तो याद रख लेना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपके परीक्षाओं के लिए पूछे जाते हैं, ठीक है, या जरूरी है। चलते हैं आगे।
देखो ये जितने भी एक्ट हैं इसको लोग नज़रअंदाज कर देता है। आज जब क्वेश्चन आता है ना तो सोचते हैं लोग कहाँ से क्वेश्चन आ गया, ठीक है, इसलिए अच्छा से इसको ध्यानपूर्वक पढ़िएगा। आगे जो इसमें बात की गई, जैसे इसमें एक बात की गई क्या कि गवर्नर जनरल, जो बंग, जो भारत का गवर्नर जनरल था, गवर्नर जनरल को, गवर्नर जनरल को अध्यादेश, अध्यादेश यानी कि ऑर्डिनेंस, अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई, अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई। जैसे आज के संदर्भ में आप समझ रहे हो ना, आज भी गवर्नर जनरल, आज भी जो गवर्नर होते हैं, राज्यपाल होते हैं, जो राष्ट्रपति होते हैं, वो क्या करते हैं, अध्यादेश जारी करते हैं, है कि नहीं? अध्यादेश जारी किया जाता है कब? जैसे अभी आप देखोगे तो जब लोकसभा का सत्र न चल रहा हो, ठीक है, राज्यसभा भी सत्र में ना हो, राज्यसभा तो भंग नहीं हो सकता, लेकिन उसका सत्र होता है, सामान्यतः एक वर्ष में जो है तीन सत्र होता है, लेकिन अनिवार्य रूप से दो सत्र होना चाहिए। अगर पूछे कि मतलब, अ, <clears throat> संसद का कितना सत्र होता है तो तीन सत्र होता है। तो उसी तरीके से जब मान लो कि लोकसभा सत्र में ना हो, राज्यसभा सत्र में ना हो, कानून बनाने के लिए दोनों का रहना जरूरी है। अब जब कोई भी एक सदन सत्र में नहीं होगा तो कानून नहीं बनेगा। अकेला ना लोकसभा कानून बना सकता है, ना राज्यसभा कानून बना सकता है। तब वैसी स्थिति में हमारे देश में कुछ ऐसी स्थितियां हो जाती है कि कानून को बनाना बहुत ज़रूरी होता है। तो वैसी स्थिति में राष्ट्रपति और राज्यपाल अध्यादेश जारी करते हैं। तो राष्ट्रपति आपको पता है ना कि कितने अनुच्छेद के तहत अध्-, अध्यादेश जारी करता है, 123। और राज्यपाल कितने अनुच्छेद के तहत अध्यादेश जारी करता है, 213। आप लोग पढ़ते होंगे तो आपको याद होगा। तो इसमें यह कहा गया कि गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई। तो हम देख रहे हैं कैसे कैसे हमारे भारत में संवैधानिक विकास हो रहा है। तो याद रख लेना ये चीज़। अब, अब हम लोग आज के संदर्भ में अगर हम बात करते हैं तो पढ़ते हैं कि जो गवर्नर, जो राष्ट्रपति होते हैं और राज्यपाल जो होते हैं, इनके द्वारा जो जारी की गई अध्यादेश की अवधि होती है वह छः सप्ताह होती है। कितने सप्ताह होती है? छः सप्ताह, याद रख लेना। लेकिन जब इस अधिनियम की बात आए कि गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई, तो ये जो इनके द्वारा जो जारी अध्यादेश है ये कितने समय तक रहेगा? छः महीना तक। लेकिन अगर वर्तमान में, अगर हमारे अभी वर्तमान में संविधान के अनुसार अगर हम बात करते हैं तो राष्ट्रपति और राज्यपाल के द्वारा जारी किए गए अध्यादेश का अवधि कितना होगा? छः सप्ताह। तो याद रख लेना, ये सभी आपके परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं भाई साहब, ठीक है। तो गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति दी गई और उनके द्वारा जारी किया गया अध्यादेश कितने दिनों तक रहेगा? छः महीना तक रहेगा।
याद रखिएगा। लेकिन हमारे अभी वर्तमान में बात करो तो छः सप्ताह। चलते हैं आगे। जिस तरीके से <clears throat> अगला जो टॉप इसमें आपको इंपॉर्टेंट बात क्या याद रखना है, आपको बताए थे <clears throat> कि अभी अब बात करते हो वर्तमान संविधान से आपको तुलना करके बताते हैं ताकि ज़्यादा जल्दी आपको याद होगा। आपको पता है कि जो संसद होता है, संसद को ये शक्ति प्राप्त है कि वो नए राज्यों का निर्माण कर सकता है, नए राज्यों के निर्माण करने के साथ साथ राज्यों के क्षेत्र में परिवर्तन कर सकता है, उसकी सीमा में, उसके नाम में, ये सब परिवर्तन कौन कर सकता है? संसद। अनुच्छेद तीन में आप पढ़े होंगे, ठीक है। आप हमको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा कि जो नए राज्यों का गठन होता है या उसके सीमा क्षेत्र नाम इत्यादि में परिवर्तन होता है तो वो कौन से बहुमत से होता है? साधारण बहुमत कि विशेष बहुमत कि विशेष बहुमत प्लस आधे राज्यों का समर्थन? आप लोग कमेंट में बताइएगा, ठीक है। तो याद रख लेना। तो ये जो गवर्नर जनरल है, जीजी लिख रहे हैं, गवर्नर जनरल को हम जीजी लिख रहे हैं, जो गवर्नर जनरल है भाई साहब, ये भी क्या कर सकता था? भारत में नए प्रांतों का गठन कर सकता था, भारत में नए प्रांतों का गठन कर सकता था। और कोई प्रांत है उसका क्षेत्र सीमा को बढ़ाना या घटाना है तो ये भी काम कौन कर सकता था? गवर्नर जनरल कर सकता था। तो इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है। और क्या किया गया? और भारत में देखो, भारत में पोर्टफोलियो प्रणाली आया। कौन सा प्रणाली? पोर्टफोलियो प्रणाली। और पोर्टफोलियो प्रणाली जो है, याद रख लेना मेरे भाई, इसको हम लोग कहते हैं विभागीय प्रणाली, विभागीय प्रणाली, ठीक है, विभागीय प्रणाली, ठीक है, विभागीय प्रणाली। और पोर्टफोलियो या प्रणाली या विभागीय प्रणाली क्या होता है? तो एक चीज जान लीजिएगा कि जो पोर्टफोलियो प्रणाली है और जो विभागीय प्रणाली है, कैनिंग ने लाया था अठारह सौ उनसठ में। कैनिंग जो गवर्नर जनरल था उसने लाया था अठारह सौ उनसठ में, लेकिन ये लागू कब हुआ? लागू हुआ अठारह सौ इकसठ में। जब आपसे पूछेगा कि पोर्टफोलियो प्रणाली कौन से गवर्नर जनरल लाया था, तो लॉर्ड कैनिंग लाया था। लाया कब था? अठारह सौ उनसठ में। लागू कब हुआ? अठारह सौ इकसठ में। मतलब विभागीय प्रणाली क्या होता है? जैसे आज आप देख रहे हो ना, वित्त विभाग है तो वित्त विभाग के मंत्री होंगे ना, जैसे अभी वित्त मंत्री कौन है बताइए, और उसके बाद जैसे कि रक्षा मंत्री हैं, वित्त मंत्री हैं, तो ये सभी जो हैं याद रखिएगा, ये कि हर एक विभाग के रक्षा विभाग होगा, रक्षा मंत्रालय होगा, उसका हेड होगा रक्षा मंत्री। तो उसी तरीके से ये विभागीय प्रणाली का शुरुआत होता है कौन से एक्ट के तहत? तो याद रखिएगा अठारह सौ इकसठ के भारत शासन अधिनियम के तहत, इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है। और जब विभागीय आ जाएंगे तो मंत्रिमंडलीय भी आ जाएंगे, मंत्रिमंडलीय व्यवस्था, तो पूछेगा कि मंत्रिमंडलीय व्यवस्था और पोर्टफोलियो व्यवस्था कौन से अधिनियम में आया? 1861 के अधिनियम में आया। तो इसको भी आप क्या कीजिएगा, याद रखिएगा, ठीक है। तो काफ़ी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ये सब पढ़कर आपको जाना होगा, ठीक है। तो मंत्रिमंडलीय व्यवस्था हुआ, पोर्टफोलियो व्यवस्था हुआ, ये सभी आपको याद करके रखना है, कब आया, किसके समय आया, ये भी आपको दिमाग में रखना है। तो इस तरीके से 1861 का भारत शासन अधिनियम को हमको याद करना है, ठीक है। आगे जो हम लोग पढ़ेंगे, ये समझ में आपको आया होगा, ठीक है। आगे जो हम लोग पढ़ेंगे, देखिए <clears throat> आगे क्या हम लोग पढ़ना है, 1873 का एक्ट। इसमें एक ही बात पढ़ना है, ज्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है। इस एक्ट में कहा गया, देखो 1813 के चार्टर एक्ट में ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। 1833 के चार्टर एक्ट में ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापार के अधिकार को पूर्णतः समाप्त कर दिया गया और प्रशासन, प्रशासन में उनका, अब उनका कार्य क्या रहा, प्रशासनिक कार्यों का देखभाल करना, ठीक है। और आपको अठारह सौ अंठावन के भारत शासन अधिनियम में क्या किया गया कि जो प्रशासनिक कार्य भी छीन लिए गए और सारा उसका शक्ति ब्रिटिश क्राउन में दे दिया गया। अब 1873 के एक्ट में ये बात कहा गया कि ईस्ट इंडिया कंपनी को अब हमेशा के लिए खत्म कर दिया जाए, भंग, ठीक है। तो अगर पूछेगा कि ईस्ट इंडिया कंपनी को भंग करने का यानी खत्म करने का प्रावधान कौन से अधिनियम में किया गया, 1873 के चार्ट, 1873 के एक्ट में। और याद रख लेना, ये डेट याद रखिएगा, 1 जनवरी अठारह सौ चौरासी को, भाई साहब वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, 1 जनवरी अठारह सौ चौरासी को ईस्ट इंडिया कंपनी का नाम खत्म, यानी कि भंग। अब ना ये प्रशासन करेगा भारत में, ना व्यापार करेगा, कुछ नहीं करेगा, इसके अस्तित्व को समाप्त कर दिया ब्रिटेन की सरकार ने। तो पूछेगा कि ईस्ट इंडिया कंपनी को खत्म करने या भंग करने का प्रावधान प्रोविजन कौन सा एक्ट में किया गया, 1873 के एक्ट में। लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी को समाप्त कब कर दिया गया, तो 1 जनवरी अठारह सौ चौरासी को। याद रखिएगा इसको, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो सकता है एग्जाम के लिए, ठीक है। आगे जो आपको पढ़ना है, एक लास्ट और पढ़ाएंगे आज, ठीक है। तो देखो <clears throat> ये बड़ा चैप्टर है थोड़ा, चूंकि हम शॉर्ट में नहीं भागने का प्रयास किए हैं, आपको पूरा डिटेल्ड अनुभव देने का प्रयास किए हैं। आगे जो है लास्ट आज हम लोग जो पढ़ेंगे, याद रखिएगा 1876 का रॉयल टाइटल एक्ट यानी कि शाही अधिनियम।
ठीक है, इसमें क्या कहा गया याद रख लेना। इसमें यह कहा गया, आपको डायरेक्ट एक पॉइंट लिख देते हैं, <clears throat> 24 अप्रैल, 24 अप्रैल 1876 को, बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये भी है, 24 अप्रैल 1876 को महारानी विक्टोरिया को, महारानी विक्टोरिया को 24 अप्रैल 1876 को महारानी विक्टोरिया को भारत का सामग्री घोषित किया गया। याद रखिएगा, सामग्री घोषित किया गया, यानी कि भारत का सर्वे सर्वा घोषित कर दिया गया। तो याद रख लेना, 24 अप्रैल 1876 को महारानी विक्टोरिया को भारत का सामग्री घोषित किया गया। पूछता है कब, तो 24 अप्रैल 1876 को। तो इस तरीके से आपको आज 1876 तक लाकर हम छोड़ रहे हैं। कल में भी कल आपको पढ़ाएंगे, फाइनल करेंगे 1892, 1909 का मार्ले मिंटो अधिनियम, जब पृथक निर्वाचक मंडल आया, और 1919 और 1935, ये आपका कल खत्म होगा। अगले वीडियो में चार वीडियो और मतलब चार इसमें एक्ट और पढ़ना है, एक वीडियो में ये खत्म हो जाएगा। तो ये सभी आप याद करके रखिएगा भाई, याद करके रखिएगा, क्योंकि ये सभी आपके परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, खासकर ये सब भी मोस्ट इंपॉर्टेंट में आएंगे। ठीक है, तो हम आज इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। अपना ध्यान रखिएगा। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक, कमेंट और उसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों गुड नाइट, अपना ख्याल रखिएगा, बढ़िया से पढ़िएगा।